नमस्कार प्यारे बच्चों, अब आप इस विषय के वीडियोस एक साथ भी देख सकते हैं। इसके लिए वीडियो के नीचे मेरी चैनल का नाम है, तो चैनल में जाके प्लेलिस्ट में जाएँगे तो इस विषय के वीडियोस एक साथ देख सकेंगे। तो बच्चों, आज के वीडियो में हम सीखेंगे हिंदी कक्षा सात द्वितीय सत्र का पाठ नंबर चार, Desh ke nam sandesh। तो Desh ke nam sandesh है वो डॉक्टर A. P. J. Abdul Kalam ने दिया है कि उसने एक ईमेल भेजा था नई दिल्ली से 19 मई 2005 के दिन के क्या आपके पास देश के लिए 10 मिनट है, ऐसा शीर्षक देकर ईमेल नागरिकों को भेजा था। और उसमें हमने ये 10 मिनट जो देश के लिए निकाले तो पत्र में क्या लिखा है और इसके द्वारा अब्दुल कलाम जी हमें क्या कहना चाहते हैं वो पता चलेगा। हमारे दिल में देश के प्रति अभिमान, देशाभिमान की भावना उत्पन्न करने के लिए डॉक्टर A. P. J. Abdul Kalam ने यह पत्र ईमेल के द्वारा सबको लिखा था। और डॉक्टर अब्दुल कलाम को हम है वो मिसाइल मैन भी कहते हैं और वो हमारे पूर्व राष्ट्रपति थे। तो यहाँ पर है शीर्षक मातृछाया, ऊंची शेरी, गांव मेसपुरा, तहसील यानी तालुका भाभर, जिला बनासकांठा, दिनांक 24/12/2011। यह पत्र हर्ष को लिख रहा है। कौन लिख रहा है? तो किरण है वो हर्ष को पत्र लिख रहा है। तो लिखा है, प्रिय मित्र हर्ष नमस्ते, मैं यहाँ सकुशल हूँ। सकुशल यानी अच्छे से हूँ। आशा है वह सभी सकुशल होंगे। तुम्हारा खत मिला, पढ़कर खुशी हुई। मैंने डॉक्टर अब्दुल कलाम का देशवासियों के नाम भेजा गया एक ईमेल पढ़ा, वही तुम्हारे लिए प्रेषित कर रहा हूँ। तो किरण है वो मित्र हर्ष को कह रहा है कि मैंने थोड़े दिन पहले एक पत्र पढ़ा था ईमेल के जरिए, वही प्रेषित यानी वही मैं तुमको भेज रहा हूँ। तो डॉक्टर अब्दुल कलाम अपने देश को की शुरुआत में ही पूछते हैं, क्या आपके पास अपने देश के लिए 10 मिनट का समय है? यदि हाँ तो इसे पढ़िए, वरना मर्जी आपकी। यानी पत्र शुरू होता है तभी डॉक्टर A. P. J. Abdul Kalam कहते हैं कि क्या आपके पास अपने देश के लिए 10 मिनट है तो ही ये पत्र पढ़ना, वरना छोड़ देना। इसके बाद वह देश के लोगों की सोच बताते हुए कहते हैं। हमारे देश के लोग हैं वो कैसा सोचते हैं, यह बताते हुए डॉक्टर अब्दुल कलाम जी कहते हैं। आप कहते हैं, यानी हमारे देश के लोग कहते हैं, हमारी सरकार निकम्मी है। निकम्मी यानी कोई काम नहीं करती। आप कहते हैं, हमारे कानून पुराने पड़ गए हैं, यानी हम है जो केस दर्ज करते हैं तो उसका जो वक्त है वो बढ़ जाता है और केस है वो कभी खत्म होता नहीं, तारीख पे तारीख मिलती रही है। आप कहते हैं नगर पालिका कचरा नहीं उठाती। आप कहते हैं फोन काम नहीं करती। रेलवे मजाक बन गई है। रेलवे मजाक बन गई यानी रेलवे में है वो सब लोग कूड़ा कचरा इकट्ठा हो जाता है। रेलवे है उसकी पटरियाँ गंदी कर दी है, उसके डिब्बे गंदे कर दिए हैं, इसलिए वो बोलता है रेलवे मजाक बन गई है। एयरलाइन दुनिया में हमारी सबसे खराब है, चिट्ठी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंचती। आप कहते हैं, कहते रहते हैं और कहते ही रहते हैं। आपने इस बारे में क्या किया? यानी देश के लोगों को कहते हैं कि आप सिर्फ सवाल ही करते हैं, मगर आपने इसके बारे में कुछ किया है या नहीं? फिर राष्ट्रपति जी ने कहा, मान लीजिए एक व्यक्ति सिंगापुर जा रहा है, उसे अपना नाम दीजिए, उसे अपनी शक्ल भी दे दीजिए। यानी अभी कोई व्यक्ति है वो सिंगापुर जा रहा है तो उसे अपना नाम और अपना जो सूरत है वो दे दीजिए। फिर वो आगे क्या करेगा सिंगापुर जाके देखिए, आप दुनिया के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे पर उतरते हैं। आपने जो व्यक्ति को अपना नाम और शक्ल दी है वो सबसे श्रेष्ठ हवाई अड्डे पर उतरता है। सिंगापुर में आप अपनी सिगरेट का टुकड़ा सड़कों पर नहीं फेंकते और स्टोर में खाते भी नहीं है। आपको उनके भूमिगत संपर्कों पर रश्क महसूस होता है। रश्क यानी ईर्षा, कि वहां की भूमिगत जो संपर्क है उसे हमें ये वो ईर्षा होती है। आप शाम पाँच से आठ बजे के बीच आर्चर्ड रोड पर कार चलाने का टोल टैक्स तकरीबन साठ रुपये भुगतान करते हैं। अगर पार्किंग में आपने निर्धारित समय से ज्यादा गाड़ी रखी तो टिकट पंच कराते हैं। लेकिन आप सिंगापुर में कहते कुछ नहीं, कहते हैं क्या? नहीं। हम किसी दूसरे देश जाए तो वहां के रूलों को हम फॉलो करते हैं, वहां हम कुछ नहीं बोलते। दुबई में आप रमजान के दिनों में सार्वजनिक रूप से कुछ भी खाने का साहस नहीं करते। जिहाद में बिना सिर ढके बाहर नहीं निकलते। वॉशिंगटन में आप पंचावन मील प्रति घंटे से ऊपर गाड़ी चलाने की हिमाकत नहीं करते और पलटकर सिपाही से यह भी नहीं कहते कि मैं कौन हूँ, मैं फला हूँ, मैं फला मेरा बाप है। तो हम वॉशिंगटन में जाएँ तो वहाँ जो कार है वो धीमी ही चलाते हैं, फास्ट नहीं चलाते। और भारत में हम तो अपनी ही स्पीड से गाड़ी चलाते हैं और कोई हमें रोकता है तो हम है वो सबकी, हम ये है, हम वो है, हमारा पिता है, वो बड़ा आदमी है, ऐसा करके हम निकल जाते हैं। पर हम है वो अमेरिका में और न्यूयॉर्क में ऐसा नहीं करते। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के समुद्र तट पर आप खाली नारियल हवा में नहीं उछालते। तो हमारे भारत में यह जो भी जो भी समुद्री तट होते हैं, वहाँ पे नारियल यूँ ही बिखरे पड़े मिलते हैं। पर यह कहते हैं डॉक्टर कलाम की ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में आप खाली नारियल नहीं उठाते, फेंकते। टोक्यो में आप सड़कों पर पान की पीक क्यों नहीं थूकते? हमारे यहाँ सबको ऐसी आदत हो गई है कि जहाँ भी लिखा हो थूकना मना है, हम वही थूकते हैं। और आप सबने देखे जो सरकारी की इमारतें होती है, उसका जो कोना होता है वो यही पान की पीक से थूका हुआ आपको मिलेगा। वही लिखा होता है, थूकना मना है तो सभी वही थूकते हैं। यानी हम अपने देश में है वो, हमने जो नियम बनाए हैं सरकार ने, उसका पालन नहीं करते, पर भारत से बाहर जाएँगे तो हमें उसके नियमों का पालन करना होगा। बोस्टन में आप जाली योग्यता प्रमाण पत्र क्यों नहीं खरीदते? एक हमारे यहाँ पे ये भी है, कोई जाली प्रमाण पत्र देता है तो हम खरीद लेते हैं, भले ही हमारे पास उसके हिसाब से कोई शक्ति हो, जो प्रमाण पत्र खरीदा हो, वो हमें आता हो नहीं आता हो, फिर भी डॉक्टर कलाम बीच में याद दिलाते हैं, मैं आप ही के बारे में बता रहा हूँ, बात कर रहा हूँ सिर्फ आपके। डॉक्टर कलाम कहते हैं, आप दूसरे देशों की व्यवस्था का आदर और पालन कर सकते हैं, लेकिन अपनी व्यवस्था का नहीं। भारतीय धरती पर कदम रखते ही आप सिगरेट का टुकड़ा जहां तहां फेंकते हैं, कागज के पुर्जे उछालते हैं। यदि आप पराये देश में प्रशंसनीय नागरिक हो सकते हैं तो यहाँ भारत में आप ऐसा क्यों नहीं बन सकते? यानी वो कहते हैं डॉक्टर कलाम कि हम है वो बाहर जाते हैं भारत के बाहर तो वह एक अच्छे नागरिक की भूमिका निभाते हैं, फिर वापस भारत में आकर हम वही बन जाते हैं जो पहले थे। जैसे हम कचरा जो खा के खाते हैं उसके टुकड़े फेंकते हैं, कागज उछालते हैं, सिगरेट पी के टुकड़े फेंकते हैं और पान की पीक जहाँ तहां थूकते हैं। तो डॉक्टर कलाम कहते हैं कि आप दूसरे देश में अच्छी तरह व्यवहार करते हैं तो हमारे देश में आप अच्छी तरह से क्यों नहीं रह सकते। फिर आगे पत्र में डॉक्टर कलाम क्या लिखते हैं वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।